Good evening dear students, how are you. हम समझते हैं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, तैयारी अच्छी चल रही होगी। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं IUPAC nomenclature of branch alkane. इसके पहले वाली वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था IUPAC nomenclature of simple alkane के। तो अब ब्रांच अल्केन के बारे में हम डिस्कस करेंगे। ब्रांच मतलब शाखाएं, यानी कि कोई ऐसा जो है कंपाउंड है जिसमें क्या है ब्रांचिंग हो, तो उसे हम क्या कहते हैं, ब्रांच अल्केन कहते हैं। क्या कहते हैं, ब्रांच अल्केन। तो फर्स्टली जो फर्स्ट इसमें कुछ रूल होते हैं जिसके अकॉर्डिंग हम उनका nomenclature को पढ़ते हैं। तो अब ब्रांच का मतलब यही है, जैसे एक कंपाउंड है C H three C H two C H two और C H C H three. तो यहाँ पर अगर जो C H two C H three अगर इस तरह से लग गया तो इसमें ब्रांचिंग हो गई। क्या है गई, ब्रांचिंग हो गई। इस तरह को कहते हैं हम ब्रांचिंग। जैसे अगर यहाँ पर लिखा है C H three C H two C H C H three, यहाँ पर लिखा हुआ है सी एच टू, तो ये क्या है सी एच थ्री। तो ये सब जो होती है इसको ब्रांचिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ब्रांचिंग। तो ऐसे जो है कंपाउंड जो जिनके पास क्या है ब्रांचिंग है, ऐसे अल्केन, उनका nomenclature करेंगे हम लोग इस वीडियो में। तो जैसे आप सबसे पहले इसके लिए कुछ रूल्स है, कुछ रूल्स के अकॉर्डिंग हम जो है IUPAC nomenclature of branch alkane का हम करते हैं। जो फर्स्ट रूल है, जब भी हम क्या करते हैं, फर्स्ट रूल क्या कहता है कि IUPAC nomenclature करने के लिए किसी भी ब्रांच अल्केन में सबसे पहले जो है select the longest carbon chain. क्या सबसे पहले सबसे पहले करना क्या होता है, select the longest carbon chain, यानी कि जो भी हमारे पास कंपाउंड है उसमें सबसे लंबी जो कार्बन चेन है उसको हम क्या करते हैं, सेलेक्ट करते हैं। जैसे यहाँ पर एक कार्बन चेन यहाँ पर इतनी है, दूसरी कार्बन चेन यहाँ पर इतनी है, और कुछ इस तरीके से है, कुछ इस तरीके से है। तो यहाँ पर एक कार्बन चेन पूरी ये भी है। तो यहाँ से इस कार्बन चेन में वन टू थ्री फोर जो है कार्बन है, और इसमें क्या है one two three four five, five है। तो ऐसे में जो है select the longest carbon chain, केवल आप क्या करेंगे, लॉन्गेस्ट कार्बन चेन, जो सबसे लंबी कार्बन चेन होगी जिसमें ज़्यादा नंबर में जो है कार्बन होंगे, सबसे पहला काम उसको यही करेंगे कि select the longest carbon chain. देखिए अगर हम इसको सीधा काउंट करेंगे वन टू थ्री फोर फाइव यहाँ हो रही है, और जब जो लॉन्गेस्ट है यहाँ पर आ रहा है, फोर के बाद फाइव यहाँ हो रहा है, सिक्स, यानी कि सीधी सीधी वाली जो चेन है वो जो है लॉन्गेस्ट कार्बन चेन नहीं है, बल्कि क्या है जो नीचे गई है वो लॉन्गेस्ट कार्बन चेन है। तो सबसे पहला काम होता है select the longest carbon chain, यानी जो सबसे लंबी कार्बन चेन है सबसे पहले हम उसका चुनाव करेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हम नंबरिंग करेंगे, जो भी कार्बन एटम है उनको क्या करेंगे, उनकी नंबरिंग करेंगे वन टू थ्री फोर फाइव। कैसे, जैसे वन टू, ये पहला कार्बन है, दूसरा है, तीसरा है, चौथा है, पाँचवा है, छठवां है। इसी तरह हम क्या करेंगे, सब कार्बन क्या करेंगे, नंबरिंग करेंगे। तो नंबरिंग करने के भी क्या है, बहुत सिंपल से रूल्स है। इसमें दो तरीके हैं। पहला तरीका जो है नंबरिंग का, जो पहला तरीका है numbering in such a way, numbering इस तरीके से किया जाएगा कि substituent get the lowest possible number, यानी कि जो सब्सटीट्यूएंट है ये सब जो लगे हुए हैं इनको क्या करें, लोवेस्ट नंबर मिले पॉसिबल। अब ऐसे समझ में तो नहीं आ रहा, जैसे अगर हम क्या करें, देखो यहाँ से काउंटिंग करेंगे, देखिए लॉन्गेस्ट कार्बन चेन ए वाली है इसका, इस carbon compound में। तो इसमें जो है अगर हम यहाँ से काउंटिंग करते हैं, इसको पहला कार्बन देते हैं, इसको दूसरा देते हैं, इसको तीसरा, चौथा, पांचवा, तो यहाँ पर चाहे हम इधर से आए चाहे इधर से आए, सब्सटीट्यूएंट हमारा ये सी एच थ्री होगा और इसको जो है तीसरे नंबर वाले कार्बन पर हुआ, ये कार्बन की नंबरिंग करते हैं। लेकिन अगर हम इस तरह के कंपाउंड, जैसे देखो यहाँ पर C H three, C H two, C H two, C H, C H three और यहाँ पर है C H two, C H three, या तो हम कार्बन का, कार्बन की काउंटिंग हम या तो यहाँ से करेंगे क्योंकि ये वाली कार्बन चेन लॉन्गेस्ट है, और या तो फिर यहाँ से करेंगे। अगर हम यहाँ से करेंगे तो एक पहला कार्बन होगा, दूसरा, तीसरा, चौथा कार्बन, और ये पांचवा, छठवां, तो ये आ रहा है इधर से काउंटिंग करने पे चौथा। लेकिन जब हम इधर से काउंटिंग करते हैं वन टू थ्री, तो इस कार्बन को तीसरा नंबर मिल रहा है, किसको, जिस पर सब्सटीट्यूएंट लगा हो। तो हम नंबरिंग इस तरीके से करेंगे कि जो हमारा सब्सटीट्यूएंट लगा है उसको कम से कम नंबर मिले। जैसे इसको पहला नंबर, इसको दूसरा नंबर, इसको क्या है तीसरा नंबर। लेकिन अगर हम जब इधर से काउंटिंग करेंगे तो वन टू थ्री फोर, तो ये वाली जो काउंटिंग है ये वाली गलत है और ये वाली जो है इधर से हो रही है ये वाली सही है, जिस पर तीन नंबर मिल रहा है। तो ये क्या हो गया वन टू थ्री फोर फाइव, ये पांच कार्बन की चेन है, नहीं छः कार्बन की है, one two three four five six. तो इस तरीके से इसमें यहाँ पर सी एच थ्री सब्सटीट्यूएंट लगा है। दूसरी चीज़ जो नेक्स्ट रूल है क्या है, if two substituent have same position, अगर दो सब्सटीट्यूएंट क्या है सेम पोजीशन पर है, then numbering in such a way which is alphabetical first, जो ए बी सी डी यानी अल्फाबेटिकल में पहले आए। क्या, if two substituent have same position then the numbering in such a way which is alphabetical first, जो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में फर्स्ट में आए उनको पहले प्रीफर करते हैं। जैसे ये वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, एस जो है सिक्स कार्बन की चेन है। अब इसमें हम देखिए अगर इधर से काउंटिंग करते हैं तो थ्री पर हमको क्या मिलता है, मेथिल मिलता है। इस ग्रुप को क्या कहते हैं, मेथिल। और हमको क्या मिलता है, फाइव पर एथिल मिलता है। क्या मिलता है, एथिल मिलता है। इस ग्रुप को हम कहते हैं एथिल। लेकिन देखिए अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में एथिल फर्स्ट आता है, तो इधर से काउंटिंग करेंगे तो वन टू थ्री, इधर से भी थ्री पे सब्स्टिट्यूएंट पहले मिलता है थ्री सिक्स पे, उधर से भी थ्री सिक्स पे, यानी कि अगर काउंटिंग यहाँ से होगी तो भी थ्री सिक्स पे सब्स्टिट्यूएंट, काउंटिंग यहाँ से होगी तो भी थ्री सिक्स पर सब्स्टिट्यूएंट। लेकिन यहाँ से काउंटिंग होगी तो मेथिल पहले मिलेगा और यहाँ से काउंटिंग इधर से होगी तो एथिल पहले मिलेगा। ए बी सी डी में अल्फ़ाबेट में एथिल पहले आता है, तो काउंटिंग इधर से शुरू होगी, इधर वाली काउंटिंग सही होगी। यहाँ से one two three four five six seven, counting इधर से होगी। नेक्स्ट आप रूल देखेंगे, name of substituent as a prefix. जो सब्स्टिट्यूएंट होते हैं उनका नाम एक प्रीफिक्स की तरह लिखा जाता है, यानी कि जो है रूट वर्ड के पहले। तो पिछली वीडियो में हम समझाए थे, अभी हम नाम लिखकर भी समझा देंगे कि कैसे इनका नाम प्रीफिक्स में लिखा जाता है जो सब्स्टिट्यूएंट होते हैं। उसके बाद name of substituent in alphabetic order, ने एक जो सब्स्टिट्यूएंट होता है उनका नाम जो है अल्फ़ाबेटिक आर्डर में लिखा जाता है। जो अल्फ़ाबेटिक आर्डर में पहले आते हैं उनको पहले, जो अल्फ़ाबेटिक में बाद में आते हैं उनको बाद में। तो देखिए एक हम नया कंपाउंड यहाँ पर लिए हैं और इसका nomenclature करेंगे। देखिए ऐसे यहाँ से अगर काउंटिंग करेंगे तो ये एथिल मिलेगा और यहाँ से काउंटिंग शुरू करेंगे तो पहले हमको क्या मिलेगा, मेथिल मिलेगा। लेकिन फिर भी हम काउंटिंग इधर से नहीं करेंगे क्योंकि इधर से सब्स्टिट्यूएंट दूर मिलता है और इधर से सब्स्टिट्यूएंट हमको पहले मिलता है। अगर ऐसी कंडीशन है कहीं से सब्स्टिट्यूएंट पहले मिलने की संभावना है कहीं से दूर, तो जिधर से पहले मिलता है हम उधर ही को नंबरिंग करते हैं। नंबरिंग यहाँ पर इधर से होगी one two three four five six seven, इस तरह जो है सही नंबरिंग है। नंबरिंग इधर से करेंगे तो एथिल पहले मिलेगा और इधर से करेंगे तो मेथिल पहले मिलेगा, लेकिन इधर से करने पर जो है ये जो है ज़्यादा नंबर मिलेगा। यहाँ पर फोर, इधर से वन टू थ्री फोर पर मिलेगा और सिक्स पर मिलेगा। इधर पर टू और फोर, इधर पर मिला टू पर सब्स्टिट्यूएंट और फोर पर, और two plus four is equal to six होता है। क्या होता है, सिक्स होता है। और अगर इधर से हम लेंगे तो वन टू थ्री फोर, क्या है, फोर पर और प्लस सिक्स पर मिलेगा। फोर सिक्स होता है टेन। तो एक लोवेस्ट जो है सम रूल होता है जिसको हम बोलते हैं locant sum rule. Lowest sum rule के अकॉर्डिंग उधर के हम नंबरिंग को प्रीफर करेंगे जिधर के जो है काउंटिंग करने पर लोकेंट का सम क्या है, मिनिमम आए। तो इधर से जब हम काउंटिंग कर रहे हैं तो लोएस्ट जो सम आता है लोकेंट का ये सिक्स आता है और यहाँ पर टेन आता है। तो हम इस वाली नंबरिंग को क्या करेंगे, प्रीफर करेंगे, जिसमें हम यहाँ से काउंटिंग करते हैं one two three four five six seven. अब इनका हम नाम लिखते हैं। फोर पर क्या है, एथिल है, क्या है, फोर एथिल। एथिल का नाम हम पहले लिखते हैं इसलिए क्योंकि अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में एथिल पहले आता है, फोर एथिल। उसके बाद इस तरह से हम हाइफन लगाते हैं, टू मेथिल, क्या, two methyl, four ethyl two methyl. उसके बाद हेप्ट, हेप्ट एन, यहाँ से जो हेप्ट एन है, हेप्ट जो आपका रूट वर्ड है, एन आपका प्राइमरी सफिक्स है, और फोर मेथिल और फोर एथिल और टू मेथिल ये हमारे हो गए प्रीफिक्स। क्या हो गए, प्रीफिक्स। और ये रूट वर्ड के पहले हेप्ट जो है रूट वर्ड है, इसके पहले जिनका नाम लिखा जाता है उन्हें कहा जाता है प्रीफिक्स। इसमें देखिए इसको फोर नंबरिंग पर है, टू नंबरिंग पर है, लेकिन नाम किसका पहले लिखेंगे, नंबरिंग से नहीं मतलब है, नाम उसका पहले लिखेंगे जो अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में पहले आता है। इसके बाद एक और रूल है, लास्ट वाला सिंपल सा रूल है, इसको समझ लेंगे। उसके बाद आप जो है किसी भी ब्रांच अल्केन का nomenclature कर सकते हैं। जो लास्ट वाला रूल है, जो लास्ट वाला रूल है इसमें क्या है, है कि अगर आपके पास इस तरह के कंपाउंड है जिसमें एथिल मेथिल दो या तीन बार यूज हुआ हो तो उनका नाम दो तीन बार नहीं लिखते हैं। क्या लिखते हैं, एक ही बार लिखते हैं, डाई ट्राई यूज करते हैं। देखिए क्या है, if two are more than two substituent, क्या, if two are more than two substituent present then di tri tetra word use for substituent. अगर दो या दो से अधिक यूज वर्ड क्या है, सब्सटीट्यूएंट है, तो उनके डाई ट्राई या टेट्रा वर्ड यूज करते हैं। यह नहीं कि हम क्या करें कि उन्हीं को क्या कर दें, जो है दो बार तीन बार नाम लिखे, तो दो बार मेथिल मेथिल नहीं लिखना है। जैसे यहाँ one two three four five six counting चाहे जी इधर से करें, नंबरिंग सेम मिलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम लिखेंगे थ्री फोर, क्या लिखेंगे, थ्री फोर, उसके बाद लिखेंगे डाई मेथिल, क्या, di methyl, three four di methyl hex, छः कार्बन की चेन है, hex ane, three four di methyl hex ane. ये जो है आपके जो सिंपल से रूल थे ऑल अकॉर्डिंग्स जो है IUPAC ब्रांचिंग के एल्केन्स का नाम लिखने के लिए, तो इसको हमने पूरा का पूरा एक ही वीडियो में पूरा जो है रूल समझा दिया। तो डियर स्टूडेंट्स आप लोग अब क्या करेंगे, नंबरिंग करेंगे। क्या करेंगे, नंबरिंग करेंगे। सबसे पहले लोकेंट का मतलब कार्बन को नंबर देंगे, जो जो रूल है आप ध्यान से उसको जो है अभी रिपीट करने लगेंगे तो ज़्यादा टाइम लगेगा, आप उसको एक बार ध्यान से देख लेंगे, उसके बाद आप इनका क्या करेंगे, nomenclature करेंगे। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है तो आप कमेंट करेंगे कमेंट सेक्शन में, तो हम आपको जो है हर एक कमेंट का जवाब देंगे।
डियर स्टूडेंट, कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट जरूर करें। अब पूरा का पूरा रूल समझा दिए हैं, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कराएंगे तो यहाँ पर टाइम ज़्यादा लगेगा, तो आप लोग प्रैक्टिस सेल्फ से करेंगे तो बेटर होगा। और कोई भी क्वेश्चन नहीं आता है तो आप कमेंट करेंगे तो हम आपके हर कमेंट का जवाब देंगे। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करो, वीडियो को शेयर करो, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल पर जरूर सब्सक्राइब करो। आज के लिए इतना है, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।